दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। भाई दूज को आज एक उत्साह का माहौल भी है और भारतीय जनता पार्टी भाई दूज के इस पावन पर्व पर आप सभी को और देशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएँ देती है। आज एक गंभीर विषय को लेकर हम यहाँ एकत्रित हुए हैं और ये press conference चल रहा है। यह press conference देश के हित के लिए है कि किस प्रकार कुछ ऐसी पॉलिटिकल पार्टी हैं जो लगातार, और हम ये कई वर्षों से देख रहे हैं कि देश के लिए अहित सोचते हैं और देश के हित के लिए कभी चिंता नहीं करते हैं। बंधुगण, ये हम सब के लिए खुशखबरी है कि जम्मू और kashmir में आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन के बाद जिस प्रकार से पंचायती राज एक्ट में संशोधन करके डीडीसी डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट काउंसिल के चुनाव हो रहे हैं और वो पहली बार हो रहे हैं, ये अपने आप में नरेंद्र मोदी जी का जो सपना है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, उसके माध्यम से किस प्रकार डेवलपमेंट और विकास जड़ों तक पहुँच सके और खास करके उस जम्मू kashmir में जहाँ कई वर्षों तक अनुच्छेद 370 के कारण डेवलपमेंट नहीं पहुँच पाया था, कुछ वर्गों के साथ एक तरह से अलगाववाद का रुख अपनाया गया था, चाहे वो दलित हो चाहे वो महिला हो, तो वहाँ डेवलपमेंट कैसे पहुँचे, डीडीसी के चुनाव हो रहे हैं। और हमने यह भी देखा कि जहाँ भारतीय जनता पार्टी डीडीसी का चुनाव लड़ रही है, वहीं people alliance for Gupkar declaration, ये जो गुपकर डिक्लेरेशन का एक अलायंस है, वह भी चुनाव लड़ रहा है। कल congress party के जम्मू kashmir के अध्यक्ष गुलाम अहमद मीर ने press conference करके यह जानकारी दी कि जो 10 पार्टी ये गुपकर अलायंस में हैं और मिलकर चुनाव लड़ेंगे डीडीसी के, उसमें congress party भी शामिल है। ये जो गुपकर अलायंस है उसमें congress party भी शामिल है और congress party का एक ही एजेंडा है अब इस अलायंस में, और वह एजेंडा है अनुच्छेद 370 को वापस लाना।
अब देखो
बंधुगण, आपको जानकर आश्चर्य होगा, कल congress party के अध्यक्ष, जम्मू kashmir के अध्यक्ष सोनिया जी और राहुल जी के कहने पर जिस प्रकार फारूक अब्दुल्ला जी से मिले और जो स्टेटमेंट जारी किया गया, उसमें एक लाइन लिखा गया है, मैं पढ़ता हूँ, to defeat those who have been forcefully implementing the laws in union territory.
केबल चेंज कर दी मैंने। अब सही है ना? केबल खराब है।
कि ये जो गुपकर अलायंस है उसका मुख्य उद्देश्य है कि जो लोग बाध्यतम फोर्सफुली जम्मू kashmir में कानून को थोप रहे हैं, उन शक्तियों को हराना है।
केबल खराब है उसी बोर्ड में लगा है उसी केबल को। ठीक। ठीक है एकदम।
मैं सोनिया जी से और राहुल जी से पूछना चाहता हूँ, क्या मतलब है इस वक्तव्य का?
फोर्सफुली इंप्लीमेंटिंग किसके कानून है? ये कोई चाइना के तो कानून नहीं है, ये कोई पाकिस्तान के तो कानून नहीं है, ये कानून किसका है? यह कानून हिंदुस्तान का है। कौन बनाता है ये कानून? हिंदुस्तान की जनता की प्रतिनिधि इन कानूनों को हिंदुस्तान के सर्वोच्च मंदिर जो डेमोक्रेसी का है, लोकतंत्र का सबसे बड़ा मंदिर जो है पार्लियामेंट में बैठ करके विचार विमर्श करके लोकतांत्रिक तरीके से ये कानून बनाती है। फिर आप कह रहे हैं कि हम फोर्सफुली इंप्लीमेंट कर रहे हैं और आप उन लोगों को हराना चाहते हैं जो लोग हिंदुस्तान का कानून हिंदुस्तान के मिट्टी में इंप्लीमेंट करना चाहते हैं। यह बहुत ही धिक्कार का विषय है। बंधुगण, मैं rahul gandhi जी से और sonia gandhi जी से पूछना चाहता हूं, आप आज गुपकर अलायंस में हैं, इन, इस अलायंस में एक पार्टी कह रही है कि हम चीन के साथ मिलकर के आर्टिकल 370 वापस लाएंगे। आपको याद होगा फारूक अब्दुल्ला क्या कह रहे हैं। फारूक अब्दुल्ला कह रहे हैं हम चीन के साथ मिलकर आर्टिकल 370 वापस लेकर आएंगे। और वहीं एक और पार्टी है इस गुपकर अलायंस में, जहां पर महबूबा मुफ्ती कह रही हैं कि मैं तिरंगा नहीं उठाऊंगी और तिरंगा उठाने नहीं दूंगी। एक चीन के साथ मिलना चाहता है, एक तिरंगा नहीं उठाना चाहता है। और चिदम्बरम जी उसी समय सिंक्रोनाइज करके, ठीक उसी समय जिस प्रकार इस प्रकार के बयान एनसी और पीडीपी द्वारा दिए जा रहे थे, congress party ने ठीक उसी समय चिदम्बरम जी के माध्यम से ट्वीट किया था कि अनुच्छेद 370 हटाना यह बहुत ही अनुचित है और हम अनुच्छेद 370 की वापसी चाहते हैं, हम वापस लाएंगे। Just connect the dots my friend. जिस दिन अनुच्छेद 370 पे डिबेट और डिस्कशन पार्लियामेंट में हुआ था, congress party, आप याद करिए वो दृश्य, sonia gandhi जी इशारा करती हैं और तुरंत अधीर रंजन चौधरी खड़े हो जाते हैं और अमित शाह पर हमलावर होकर कहते हैं कि आप अनुच्छेद 370 पर हिंदुस्तान की पार्लियामेंट में कैसे डिस्कशन कर सकते हैं, ये तो बायलैटरल मसला है, बिना पाकिस्तान के अनुमति के हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में ये डिस्कशन कैसे हो सकता है। ये सारी चीजें, if you connect the dots you find that right from the day one till today everything stands connected, ये सब जुड़े हुए हैं। उस समय अनुच्छेद 370 पे डिस्कशन नहीं कराने की इच्छा, आर्टिकल 370 ना हटे, बाद में कोई तिरंगा ना उठाए, चीन की सहायता से किस प्रकार अनुच्छेद 370 वापस आए, ये गुपकर है या गुप्तचर है? मैं ये सवाल पूछना चाहता हूं। ये कौन सा अलायंस है? ये जो गुप्तचर अलायंस है, ये गुप्तचर अलायंस क्या चाहती है? ये गुप्तचर अलायंस वही चाहती है जो पाकिस्तान चाहता है।
ये गुप्तचर अलायंस वही चाहती है जो हिंदुस्तान के दुश्मन देश चाहते हैं। पाकिस्तान ने हर फोरम में जाकर आर्टिकल 370 के एब्रोगेशन को लेकर अपनी आवाज को बुलंद किया। पाकिस्तान हर जगह कह रही है कि अनुच्छेद 370 हटना अच्छी बात नहीं है और अनुच्छेद 370 वापस आना चाहिए। वो संयुक्त राष्ट्र तक चली गई है। और ये जो गुप्तचर अलायंस है, ये गुप्तचर अलायंस भी वही कह रही है और उसमें राहुल जी और सोनिया जी सम्मिलित हैं। आज मैं एक बात यहां sonia gandhi जी से और rahul gandhi जी से पूछना चाहता हूं, चूंकि आप इस अलायंस में हैं, जो कहा गया एनसी द्वारा कि चीन के साथ मिलकर अनुच्छेद 370 वापस लाएंगे, जो कहा गया पीडीपी द्वारा कि हम तिरंगे को हाथ नहीं लगाएंगे और किसी को हाथ लगाने नहीं देंगे, आप इसके पीछे हैं या नहीं हैं? आप इनको रिजेक्ट करते हैं या इनको सपोर्ट करते हैं? आप इन वाक्यों के साथ खड़े हैं या इन वाक्यों के विरोध में खड़े हैं? मैं तो बिल्कुल सच कहता हूं आज, और bjp बिल्कुल एक्सपोज करना चाहती है, इन सब की सांठगांठ है और राहुल और सोनिया जी के सांठगांठ से ही, चाहे वो पीडीपी हो चाहे फारूक जी हो, इन्होंने इस प्रकार के बयान दिए हैं। जहां तक rahul gandhi जी का सवाल है, आपने उनका स्टेलार परफॉर्मेंस, विराट परफॉर्मेंस तो देखा ही होगा, बिहार में अभी हुआ है, कितना कमाल का स्ट्राइक रेट रहा है वहां पर। बिहार की जनता ने बिल्कुल स्पष्ट वाक्यों में rahul gandhi जी को और congress party को कहा है, चुप कर, चुप कर, देश के विरोध में ना बोल। Surgical strike, air strike, article 370, चीन, इन सभी विषयों को लेकर जिस प्रकार के वक्तव्य rahul gandhi जी ने दिया था, प्रधानमंत्री को कायर कहा था, देश को डरा हुआ, छुपा हुआ, हारा हुआ कहा था, जनता ने बिहार में rahul gandhi जी को चुपकर कहा है और यहां आकर ये चले हैं बनने गुपकर। जिनको चुपकर कहा गया वो गुपकर बनने चले हैं। बंधुगण, ये जो पार्टनरशिप है, एनसी, पीडीपी, राहुल जी, सोनिया जी, एमओयू, चीन, पाकिस्तान, संयुक्त राष्ट्र में पाकिस्तान राहुल जी के नाम से पहला वाक्य डोसियर में देता है, कि क्या है ये जो पार्टनरशिप है, इस पार्टनरशिप के पीछे क्या राज है, इसके विषय में कौन जवाब देगा? राहुल जी, आपके लिए आज शिवानंद तिवारी जी ने बिल्कुल सही शब्दों का प्रयोग किया है कि आप पिकनिकिंग प्रेसिडेंट हैं। आप जिसका स्पर्श करते हैं उसका वजूद समाप्त हो जाता है। आप साइकिल पर बैठे, आज साइकिल की क्या हाल है, बाद में आपको साइकिल के कैरियर से उतारना पड़ा। आप, आप लालटेन के पास बैठे, पानी निकालकर, मिट्टी का तेल निकालकर पानी भरा, लालटेन बुझ गया।
जिसको जिसको छुआ है वो सब बुझ गया है, मिट गया है। और आज हम तो छोड़िए, भारतीय जनता पार्टी तो हमेशा सच्चाई कहती है, आज आपके साथी सच्चाई कह रहे हैं। आपको आपके साथी शिवानंद तिवारी जी कह रहे हैं कि आप non performing picnicking president NPPP हैं, नॉन परफॉर्मिंग पिकनिकिंग प्रेसिडेंट। हम तो शुरू से ही कह रहे हैं आप एनपीए हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट है, और अब तो आपके साथी कह रहे हैं आप non performing picnic picnicking president है, आप पिकनिक करते रहते हैं। और वैसे में ये चले हैं गुप्तचर, गुपकर अलायंस बनाने के लिए, उनका भी क्या हश्र होगा वह भी आप देखना। साइकिल भी नहीं रही, लालटेन भी समाप्त हो गया है, ये गुप्तचरों का भी वही होगा। And at the end I would say this alliance is an unholy alliance, not only in the combination, unholy for the country. ये देश के लिए सही अलायंस नहीं है, और ये एक नर्वस एंड अनफॉर्म्ड अलायंस है। This alliance is a nervous and unformed alliance. They are nervous that if people of Jammu and Kashmir taste the taste of development, it's but natural that they will say goodbye to all these political parties which form the Gupkar Alliance. If they taste the taste of development, they will never stand in support of separatism. They will always stand for Vikaswad, which Narendra Modi ji said recently in the Dhanyavad Gyapan speech after Bihar election. मैं इतना ही कहना चाहूंगा, और कोई सवाल आपके मन में हो तो अवश्य पूछें।
सर, कपिल सिब्बल कपिल सिब्बल ने सवाल उठाया है congress लीडरशिप पे और कहा है कि, कि congress जो है वो लीडरशिप की वजह से जो है आगे नहीं बढ़ पा रही है, बार बार हम लोग चुनाव हार जा रहे हैं, पार्टी सर्व नहीं कर पा रही है कहीं।
यस सर। देखिए, कपिल सिब्बल जी ने आज एक मुख्य अखबार में इंटरव्यू दिया है, बहुत सारे बिंदु उन्होंने उठाए हैं। वैसे तो वो उनके पार्टी का विषय है, इस पर हम टिप्पणी नहीं करते हैं, मगर कपिल सिब्बल क्या, ये तो पांच दिन राहुल जी को देखने के बाद, मात्र चार पांच दिन देखने के बाद ओबामा जी को सत्य मालूम पड़ गया कि ये नर्वस एंड अनफॉर्म्ड लीडर हैं, इनसे ना हो पाएगा। जो दूर सात समुंदर पार ओबामा जी को मालूम पड़ गया, ये सातों दिन हफ्ते में जिसके साथ रहते हैं उनको मालूम नहीं है। congress के सारे लोग जानते हैं जी कि ये नर्वस और अनफॉर्म्ड है, मगर कब तक, आप बताइए, कब तक सौ टन का पत्थर दिल पे रख के ये सब चुप बैठेंगे? धीरे धीरे ये जो सौ टन का पत्थर अपने दिल के ऊपर रख के congress के नेता गुणगान कर रहे थे गांधी परिवार और परिवारवाद का, अब धीरे धीरे वो पत्थर उनको ही सफोकेट कर रहा है, उन्हीं की सांस बंद हो रही है। इसलिए ये पत्थर को साइड में रखकर, चाहे वो कपिल सिब्बल हो, चाहे गुलाम नबी आजाद हो, चाहे वो जी ट्वेंटी थ्री, आपको याद होगा तेईस नेताओं ने एक चिट्ठी लिखी थी, चाहे कार्ति चिदम्बरम हो, अरे घर के अंदर ही भेद, भेद हो गया है, घर के अंदर ही लड़ाई चल रही है। मैं तो कहता हूं गुप्तचर अलायंस बाद में करना, पहले अपने घर का ही अलायंस ठीक रखो।
और कभी-कभी तो मुझे बिल्कुल लगता है कि सोनिया जी, प्रियंका जी और राहुल जी ने अभी हाल, आपको पता नहीं होगा शायद, हाल फिलहाल में तीनों ने एक मीटिंग की है, सोनिया जी, राहुल जी और प्रियंका जी ने, और मीटिंग में कहा है कि भले सब चले जाएं, हम तीनों तो एक साथ रहेंगे, हम अलग नहीं होंगे। जी, see, as far as Congress is concerned, why is Congress isolated is a larger question. Not only outside of the Congress party, but within the Congress party also the Gandhi family, particularly Sonia ji and Rahul Gandhi, stand isolated. The reason for this isolation is the ideology of the Congress party. The ideology of the Congress party since long, since its inception, has been threefold. One, casteism or casteist politics. Two, appeasement politics. And three, the family fiefdom politics, politics of family fiefdom. Modi ji, right from day one, our leader has maintained and strongly said that वो युग समाप्त हो गया जब हिंदुस्तान की जनता परिवारवाद के लिए खड़ी होती है, जब हिंदुस्तान की जनता विकासवाद के लिए नहीं खड़ी होती है। तुष्टिकरण, जातिवाद और परिवार की राजनीति समाप्त हो रही है, इसलिए congress party अब आइसोलेशन में है। And the ones who have realized that development is the only aim are the ones who will survive. And this is what happened in Bihar. And in the Dhanyavad rally of Bihar, from the party headquarters, from where we are having this PC, our respected Prime Minister Narendra Modi only reiterated that, look, you have to be standing on the right side of the fence, and the right side of the fence is development, development, and development. No more questions, sir? Thank you so much.